दोस्तों, क्या आप लोगों ने अभी कुछ नोटिस किया है कि हाल फ़िलहाल काफ़ी सारे जो Smartphone है जो डिसकंटिन्यू हो गए हैं? जैसे बात करें गैलेक्सी ए फिफ्टी टू की, वो आपको मार्केट में देखने को नहीं मिल रहा। काफ़ी सारे ऐसे फ़ोन हैं जो कि काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस पर लॉन्च हुए थे, लेकिन उनकी कीमत अब थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ गई है। चलो वो सारी बातें जाने देते हैं। अभी आप लोग खुद ही देखिए कि intel और AMD के जो लैपटॉप्स रहते हैं उनकी कीमतें काफ़ी ज़्यादा हो गई और AMD कंपनी के जो नए लैपटॉप्स आते थे इसके प्रोसेसर वाले, वो बहुत ही ज़्यादा कम हो गए और जो भी है मार्केट में उसकी क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा कम है। इवन बात करें intel के जो नए लैपटॉप आते थे, पहले क्या होता था, चालीस हज़ार के ऊपर आपको आई फाइव देखने को मिलता था, अभी चालीस हज़ार के ऊपर आपको I three देखने को मिल रहा है। तो आखिर ऐसा हो क्या रहा है? वेल, इसका सिंपल सा आंसर ये है कि दुनिया भर में जितने भी Processors हैं ना, उनकी कमी पड़ गई है और जितनों की रिक्वायरमेंट होनी चाहिए उससे कम यहाँ पे बन रहा है। वेल, देखा तो Chip Shortage रहती है, इसके बारे में पास में एक वीडियो बना चुका हूं मैं, लेकिन यहाँ पे अब इसका असली रीजन और काफी ज्यादा इंपैक्ट के बारे में पता चल गया, क्योंकि देख के ऐसा लग नहीं रहा कि Chip Shortage है या फिर प्रोसेसर की जो कमी है ये हाल फिलहाल खत्म होने वाले, क्योंकि बहुत ही लंबे समय तक चलेगी और इससे रिलेटेड एक दो मिसकंसेप्शन भी लोगों ने दिमाग में है, तो उनको भी यहाँ पे क्लियर करने की कोशिश करते हैं। तो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है, इन्फॉर्मेटिव लगे, लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो सबसे पहले बात करते हैं, Chip Shortage का मतलब यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं होता कि एक पर्टिकुलर प्रोसेसर है उसकी कमी यहाँ पे पड़ गई है। एग्जैक्टली यहाँ पे किसी भी सिलिकॉन वाली जो छोटी सी आईसी चिप होती है ना, उसकी भी अगर कमी पड़ जाए किसी भी प्रोडक्ट के अंदर, तो वो भी एक शॉर्टेज को यहाँ पे क्रिएट कर सकती है। मतलब इतनी छोटी जिसकी कीमत सिर्फ एक रुपए भी हो, वो एक छोटी सी आईसी किसी भी प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग को रोक सकती है। सिंपल से एक एग्जांपल बताऊं आईफोन का। आईफोन के पास, उनके पास बायोनिक chips की कोई कमी नहीं है, एम वन प्रोसेसर की कोई कमी नहीं है, लेकिन जो साथ में छोटी छोटी chips लग रही है ना, उनकी कमी है। और हाल फिलहाल रिपोर्ट से आ गया है कि आईफोन के प्रोडक्शन को भी हिट कर दिया है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आईफोन टाइम पे लॉन्च नहीं होगा, डिले होगा। आईफोन टाइम पे लॉन्च होगा, लेकिन मार्केट में जैसी आएंगे वैसे उसकी यूनिट्स काफी ज्यादा बिक जाएंगे। क्योंकि एप्पल ने पहले ऐसा सोचा था कि लास्ट ईयर के बाद उन्हें लगा था कि एप्पल के आईफोन की रिक्वायरमेंट इतनी ज्यादा नहीं होगी और जो पोस्ट पेंडेमिक था वहां पे लोग कम प्रोडक्ट खरीदेंगे, लेकिन हुआ इसके अपोजिट। और यही एक रीजन है कि ये जो पूरा एक साइकिल बन गया ना, ये यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट करा। चलिए इसको सिंपल सी लैंग्वेज में समझा तो कहानी की शुरुआत से बात करते हैं। सितंबर 2020 से जो शुरुआत हुई थी ना इस चीज़ की, तब हुई थी। एग्जैक्टली बात की जाए तो क्या हुआ था कि मार्च से लेकर सितंबर तक दुनिया में मेजोरिटी फैक्ट्रीज भी बनती और फैक्ट्रीज का जो आउटपुट हो रहा है वो भी खत्म था। लेकिन क्या हुआ था, काफ़ी सारे रिटेल स्टोर दुकानें भी कम थी, जिससे अगर आप किसी भी कंपनी का ग्राफ देखो, कोई भी प्रोडक्ट की अगर सेल्स देखो तो बिल्कुल ही नीचे गिर गया था। लेकिन फिर क्या होता है, सितंबर 2020 में कंपनी ने जो एक्सपेक्ट किया था उससे ज़्यादा ग्रोथ होती है। इंडिया में भी देखा जाए तो प्रोडक्ट्स पहले से ज़्यादा बिक रहे हैं। एक खास बात बता देना चाहूँ, इंडिया में जो टैबलेट मार्केट बिल्कुल एग्जिस्ट नहीं करता था एक साल पहले तक, अभी के समय में टैबलेट्स की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा है कि हर दूसरी कंपनी अपने टैबलेट्स को यहाँ पे डेवलप कर रही है। सिर्फ इतनी बात नहीं है, लैपटॉप की रिक्वायरमेंट इतनी बढ़ गई कि हर दूसरी कंपनी अपने लैपटॉप्स निकाल रही है। ऑलरेडी रियलमी का रियलमी बुक आ चुका है, वीवो वाले भी अपना लैपटॉप निकाल रहे हैं, क्या पता वन प्लस जैसी कंपनी का भी कोई लैपटॉप आ जाए फ्यूचर में।
यानी कहने का मतलब एक ही रिक्वायरमेंट लोगों की इस तेजी से बढ़ी है जो कि अब वो फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं। देखो सिंपल सा रीजन ये है कि किसी भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम को बनाने के लिए छोटी छोटी chips लगती है। अब चिप होती है छोटी, लेकिन पता है उसको बनाने की जो प्रोसेस होती है वो काफ़ी ज़्यादा कठिन होती है और उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। एक छोटी सी आईसी या किसी भी प्रोसेसर का अगर मैं फैब्रिकेशन का टाइम निकालूं तो 14 से लेकर लगभग 20 वीक्स का रहता है। यानी कि आप समझ सकते हैं 3-4 महीने तो लग ही जाते हैं। और उसके बाद इसकी पैकेजिंग होती है, टेस्टिंग होती है और भी काफ़ी सारी चीज़ें होती है जिसमें 4-5 हफ्ते और लग जाते हैं। तो 25 से 26 हफ्तों का टाइम लगता है एक अच्छे तरीके से आईसी फैब्रिकेशन करने में प्रोसेसर को। और प्रॉब्लम पता है यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दुनिया में सिर्फ 3 ही ऐसी जगह जहाँ पे हाई क्वालिटी का जो फैब्रिकेशन होता है वो पॉसिबल हो सकता है। एक TSMC के पास, एक samsung के पास है। और पेंडेमिक के बाद से ये जितनी भी फैब्रिकेशन प्लांट्स है ना, ये सारे अपनी फुल कैपेसिटी पे काम कर रहे हैं और उसके बावजूद भी जितनी रिक्वायरमेंट है उसे यहाँ पे फुलफिल नहीं कर पा रहे। अब पता है रिक्वायरमेंट यहाँ पे कैसे जनरेट हुई? आप लोगों के कारण। मतलब मैं सच बात बता रहा हूँ कि एग्जैक्टली हुआ क्या था कि लोग जो थे उनको ये लगने लगा कि अब उन्हें नए से नए प्रोडक्ट खरीद रहे हैं और जितने प्रोडक्ट्स पेंडेमिक से पहले खरीदे जाते थे उससे ज़्यादा की रिक्वायरमेंट आ गई। यही देख के एप्पल ने फोरकास्ट किया था कि आईफोन 13 की जो सेल्स होंगी वो आईफोन 12 से भी ज़्यादा होने वाली है, क्योंकि उन्होंने पूरा हिसाब लगा लिया कि आईफोन 13 और ज़्यादा बिकेगा। और ऐसा सिर्फ एक कंपनी के बारे में बात नहीं कर रहा, ऐसा मैं दूसरी कंपनीज के बारे में बात कर रहा हूँ। कोई भी प्रोडक्ट अगर वो मार्केट में ला रहे हैं तो वो हाथों हाथ यहाँ पे बिक रहा है। ये एक छोटी सी दिक्कत हो गई उनके साथ, क्योंकि देखा जाए तो दुनिया भर के अंदर जितनी भी कंपनीज है, जितनी भी फैक्ट्रीज है, फैब्रिकेशन प्लांट है, वो यहाँ पे अपने फुल कैपेसिटी पे काम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी जो यूजर्स की जो रिक्वायरमेंट आ रही है वो यहाँ पे फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं। और एक जो छोटी सी चिप होती है ना, ये दुनिया में 61 ऐसी इंडस्ट्रीज हैं इंक्लूडिंग ऑटोमोबाइल, कार इंडस्ट्री, हर किसी को यहाँ पे इंपैक्ट करती हैं। और एक बात बताऊँ आप लोगों को यहाँ पे कि देखा तो 3 फैब्रिकेशन प्लांट्स है, लेकिन ये फुल कैपेसिटी के होने के बावजूद भी जितनी रिक्वायरमेंट आ रही है उतनी फुलफिल नहीं कर पा रहे। कहने का मतलब यहाँ पे ये कि किसी कंपनी ने पहले अगर 10 लाख कंपोनेंट्स का अगर ऑर्डर दिया तो उसे 10 लाख मिलेंगे, बाद में कंपनी बोले कि उसे 15 लाख चाहिए तो वो 5 लाख डिलीवर नहीं हो पाए क्योंकि पहले उन्होंने 10 लाख का ही कॉन्ट्रैक्ट दिया था। इतनी बड़ी प्रॉब्लम चल रही है, यानी कि छोटे छोटे सप्लायर्स को भी दिक्कत आ रही है क्योंकि जो चीज़ वो बना रहे हैं वो हाथों हाथ यहाँ पे बिक रहा है। ये बिल्कुल आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि लोगों को लगा कि लॉकडाउन शुरू होने वाला है और उन्होंने सोचा कि घर के अंदर पहले से हम राशन पानी खाने का जो सामान है पहले से जमा करना शुरू कर देते हैं। अगर ऐसा कुछ ऐसे लोगों को लग गया तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे एक फेक रिक्वायरमेंट क्रिएट हो जाएगी कि यहाँ पे कमी पड़ रही है चीज़ों की और लोग जमा करना शुरू कर दिया। अब छोटे से ग्रुप ने ऐसी चीज़ करना शुरू करी तो बाकी लोगों ने भी यहाँ पे ऐसी चीज़ें करना शुरू कर दी। इससे मार्केट के अंदर जो खाने पीने के आइटम की जो कमी रहती है वो एकदम से हो जाएगी। और सिमिलर यहाँ पे यही हुआ। यहाँ पे कुछ कंपनीज को ऐसा लगा था कि ऐसा ही होगा कि आने वाले समय में यहाँ पे रिक्वायरमेंट और ज़्यादा बढ़ने वाली है और उन्हें पता चल गया था कि और ज़्यादा यहाँ पे प्रोडक्ट्स बिकेंगे। बस उसके चक्कर में हर दूसरी कंपनी को लगने लगा और वो अपने पहले से ज़्यादा यहाँ पे ऑर्डर दे रही है। अब इसी चक्कर में हर एक एक चीज़ यहाँ पे इंपैक्ट हो गई। एग्जाम्पल बात करें प्रोसेसर की, AMD के प्रोसेसर यहाँ पे आसान तरीके से मिल नहीं रहे। यहाँ पे बात करें ग्राफिक कार्ड की तो ग्राफिक कार्ड के क्या कहने, यहाँ पे पता नहीं लोगों को क्या है कि यहाँ पे जो भी ग्राफिक कार्ड मार्केट में आ रहा है वो आसान तरीके से आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है, क्योंकि जो लोग हैं वो खरीदने के लिए बैठे हैं। कुछ लोग उसे ब्लैक के अंदर बेच रहे हैं और कुछ लोग उसे ऐसे डायरेक्टली खरीद रहे हैं अपने पीसी को अपग्रेड करने के लिए, भले ही लोगों को जरूरत नहीं हो। लेकिन बात यह कि जितनी भी कंपनीज है वो पहले भी इसी एफिशिएंसी पे काम करती थी, लेकिन मार्केट में इस तरीके से अब डिमांड क्रिएट हो गई कि कुछ भी वो लोग कर ले मार्केट में वो चीज़ बिक रही है। यही एक रीज़न हो रहा है। कोई भी फ़ोन अगर अफोर्डेबल प्राइस में लॉन्च होता है तो लोग उसे खरीदते हैं, और आप लोगों को ये लगता है कि अगर कोई फ़ोन की कीमत ज़्यादा बढ़ गई तो उसे लोग नहीं खरीदेंगे, लेकिन यहाँ बिल्कुल उल्टा हो रहा है। कंपनी को मालूम है कि रिक्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा और इतने वो फ़ोन्स बना नहीं सकते। अब जो रिक्वायरमेंट ज़्यादा फ़ोन कम है, इसलिए फ़ोन की कीमत उन्होंने बढ़ा दी, और उन्हें अच्छे तरीके से मालूम है कि फ़ोन की कीमत अगर वो हज़ार पाँच सौ रुपये ज़्यादा कर भी देंगे तब भी फ़ोन बहुत ही अच्छे तरीके से बिक जाएगा। ये चीज़ उन लोगों को यहाँ पे पता है और यही चीज़ यहाँ पे फोकस करके काफ़ी तेज़ी से लोग बना रहे हैं। अब ये कहानी है ना, ये प्रोसेसर मार्केट के अंदर चल रही है, प्रोसेसर की काफ़ी ज़्यादा कमी आ गई है और कंपनी को तो अब ये भी पता चल गया कि इंडिया में 5G फ़ोन की डिमांड बहुत ज़्यादा होने वाली है, लोग यहाँ पे 5G फ़ोन ही खरीदेंगे, इसलिए बीस हज़ार के ऊपर कोई भी फ़ोन निकालो तो वो 5G ही होना चाहिए। इसलिए 4G वालों का प्रोडक्शन कर दिया खत्म और 5G वाले chips के साथ नए नए फ़ोन निकालना शुरू कर दिए। आप खुद ही देखो, samsung के आने वाले जितने भी बीस हज़ार के ऊपर के फ़ोन होंगे सबके सब में 5G होगा। 4G phone almost discontinue हो चुके हैं, मार्केट में जो ऑलरेडी है वही बिक रहे हैं, बाकी इतने ज़्यादा कोई नहीं बिक रहा है। हर कंपनी को ये बात यहाँ पे अच्छे तरीके से पता है और सिर्फ उन्हीं चीज़ों पे फोकस कर रही है आज के समय में जो चीज़ यहाँ पे बिक सकती है। अब बात की जाए तो जब रिक्वायरमेंट इतनी ज़्यादा है, सप्लाई उस तरीके से हो नहीं पा रही, तो उसको सॉल्व कैसे किया जाए? देखो, सबसे बेसिक तरीका तो है कि ज़्यादा से ज़्यादा फैब्रिकेशन प्लांट ओपन किया जाए। intel ने यही किया है, वो लोग टेन बिलियन डॉलर इन्वेस्ट करने वाले हैं और एक नया फैब्रिकेशन प्लांट ओपन करेंगे, लेकिन वो होगा 2023 में। ऐसे हाल फिलहाल नहीं हो पाता। इससे लड़ने के लिए टाटा ने भी जो बेसिक आईसी chips होती ना उनको बना पाना यहाँ पे शुरू करा। यानी कि उन्होंने क्या किया टाटा वालों ने कि यहाँ पे छोटी छोटी आईसी जो chips होंगी वो से वो इंडिया में बनाएंगे और आगे चल के कोशिश करेंगे कि प्रोसेसर वगैरह भी इंडिया में फैब्रिकेट करें। इंडिया में उन्हें पता है कि 5G की डिमांड होने वाली है, इसलिए 5G इक्विपमेंट्स को भी बनाना शुरू कर दिया। क्योंकि आज के समय में सभी लोगों को ये चीज़ पता चल गई कि जो चीज़ हमें जितनी दूर दिख रही है उससे जल्दी वो चीज़ इंप्लीमेंट हो रही है, क्योंकि पिछले एक साल के अंदर मार्केट बहुत ज़्यादा बदल गया है। और सबसे बड़ी चीज़ तो ये कि मार्केट में कोई भी अपना प्रोडक्ट लेके आ रही है ना कंपनी, वो उसका हाथों हाथ बिक रहा है। और यही एक रीजन होने वाला है 5G को लेके। 5G को लेके इतनी जोर शोर से यहाँ पे तैयारियां चल रही है पीछे बिहाइंड द सीन कि जितना दूर हमें लग रहा था शायद उतना दूर ना हो और हमें कुछ ज़्यादा ही जल्दी यहाँ पे 5G का डिप्लॉयमेंट देखने को मिल जाए, क्योंकि सारी चीज़ें यहाँ पे कनेक्टेड हो रखी हैं। ये बिल्कुल आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि स्वेज कैनाल में एक छोटा सा शिप यहाँ पे अटक गया था, पूरी दुनिया भर की इकोनॉमी यहाँ पे इफेक्ट पड़ गई थी ना। सिमिलरली यहाँ पे Chip Shortage के साथ ऐसा ही है कि Chip Shortage के कारण पूरी दुनिया जो है वो एक लूप के अंदर फंस गई कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें चाहिए और कंपनी पूरी तेजी से काम कर ले लेकिन पूरी वो चीज़ें बना नहीं सकती। मतलब खुद समझ के देखिए कि ये चीज़ें जो अभी है ये आने वाले समय में और ज़्यादा इंक्रीज होने वाली हैं और 2022, 2023 तक ये सिलसिला चलता रहेगा, ये चीज़ आसान तरीके से ख़त्म नहीं होने वाली। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें होती है, इसके बारे में काफ़ी सारी अलग अलग इन्फॉर्मेशन थी और काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे प्रेजेंट करने की कोशिश करी थी। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आपका जो प्रोसेसर खत्म हो रहा है इस बारे में आप लोग का ओपिनियन है, ये बात नीचे कमेंट में बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.